हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand lives में। दोस्तों, JSSC की नई नियमावली को आखिरकार कैबिनेट द्वारा, झारखंड कैबिनेट द्वारा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अगुवाई में JSSC की नई नियमावली को मंजूरी प्रदान कर दी गई है। सारी अटकलें अब यहां पर खत्म हो गई है। क्या नियमावली में प्रावधान किया गया है, क्या क्या संशोधन किया गया है, इन सारी बारीकियों को हम लोग यहाँ पर इस वीडियो में आसान भाषा, सरल भाषा में समझेंगे। तो दोस्तों, अगर आप JL-JHARKHAND Lives चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए, ताकि आगे का जो भी अपडेट्स अगर वीडियो आएगी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और चलिए हम लोग यहाँ पर समझते हैं कि आखिर नया जो नियमावली बना है JSSC का, उसमें क्या क्या प्रावधान किया गया है। तो सबसे पहले यहाँ तो दोस्तों, JSSC से संबंधित झारखंड कर्मचारी चयन आयोग से संबंधित कुल पांच प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की गई है, जिसमें दो जो है आपका यहाँ पर वो स्नातक स्तरीय है, दो जो है आपका यहाँ पर इंटर लेवल का है और एक जो है आपका यहाँ पर वो मैट्रिक लेवल का यहाँ पर है। जो नियमावली है उस प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की गई है। तो पहला जो है पर स्नातक स्तरीय है, उसमें टेक्निकल और नॉन टेक्निकल है। टेक्निकल में जेई वगैरह का एग्जाम जो होता है उसमें क्या क्या प्रावधान किए गए हैं, इन सारी बारीकी को हम लोग यहाँ पर पूरी डिटेल्स में समझेंगे एक एक करके। पूरी डिटेल्स यहाँ पर जो है वो प्रेस रिलीज यहाँ पर जब ऑफिशियल वेबसाइट वेबसाइट पर जारी होगा तो उसमें सारा जो चीज़ जो है क्लियर होगा। यहाँ पर हम लोग जो है मोटी मोटी बातें देख लेते हैं, समझ लेते हैं कि आखिर नए जो बड़े बदलाव हुए हैं वो क्या क्या हुए हैं। ठीक है, तो टेक्निकल में आपका यहाँ पर जेई वगैरह का एग्जाम हो जाता है और नॉन टेक्निकल में आपका यहाँ पर जो है वो जैसे सचिवालय सीजीएल का जो एग्जाम होता है उसके संबंधित यहाँ पर प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। फिर दूसरा जो यहाँ पर दो है वो इंटर लेवल का है, इसमें भी टेक्निकल है, नॉन टेक्निकल है, जिसमें कि यहाँ पर आपका टाइपिंग वगैरह का टेस्ट यहाँ पर लिया जाता है और इसमें जो नॉन टेक्निकल होगा आपका उसमें टाइपिंग का टेस्ट आपका नहीं लिया जाएगा। और पांचवा जो है यहाँ पर आपका वो मैट्रिक लेवल का जो एग्जाम होता है उससे संबंधित प्रस्ताव को मंजूरी यहाँ पर प्रदान की गई है कैबिनेट द्वारा, झारखंड राज्य सरकार द्वारा। ठीक है, तो अब आगे चलिए यहाँ पर और क्या बड़े बदलाव हुए हैं तो वो चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो झारखंड में अब जो झारखंड में शिक्षित युवाओं को सरकारी नौकरियों में प्राथमिकता दी जाएगी। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ली जाने वाली मैट्रिक, इंटर एवं स्नातक स्तर की सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं में अब केवल मुख्य परीक्षा होगी। पहले क्या होता था कि इन सभी JSSC के जितने सारे एग्जाम होते थे वो पीटी पहले होता था, फिर जाकर यहाँ पर मेंस होता था, लेकिन अब यहाँ पर यह प्रावधान जो है वो हटा दिया गया है। ठीक है, अब यहाँ पर आपका एक ही एग्जाम होगा और वो आपका क्या होगा, मेंस एग्जाम होगा। डायरेक्ट आपका यहाँ पर जो है वो मेंस एग्जाम होगा, एक ही आपका एग्जाम लिया जाएगा किसी भी स्तर का, इंटर लेवल का हो, मैट्रिक लेवल का हो, स्नातक स्तरीय का हो, तो आपका यहाँ पर एक एग्जाम लिया जाएगा। ठीक है, पीटी की व्यवस्था यहाँ पर खत्म कर दी गई है। विभिन्न स्तर की परीक्षाओं में झारखंडी जनजातीय भाषाओं के जानकार और स्थानीय नीति रिवाज से परिचित अभ्यर्थियों को ज्यादा मौके मिलेंगे। तो जो मैट्रिक लेवल के जो जिला लेवल के यहाँ पर नियुक्ति होगी उसमें प्रावधान किया गया है कि जो स्थानीय भाषा होंगे, ठीक है, स्थानीय भाषा यहाँ पर जो चयन करेंगे, जो पढ़े हुए होंगे, उनको यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी, ठीक है, जो स्थानीय भाषा जानते हैं। सपोज अलग अलग जिले के यहाँ पर जो है वो जो अनुसूची में शामिल किए गए हैं उन सभी भाषाओं को आपको जिलावार जो है वो जानना जरूरी होगा और आपको उसमें नॉलेज होना जरूरी है, ये प्रावधान किया गया है, ठीक है, जो जिला स्तर के लेवल के नियुक्ति होगी उसमें, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, इसके अलावा आवेदन की अंतिम तिथि तक उम्मीदवार के पास न्यूनतम जो है यहाँ पर दसवीं पास होना चाहिए, ठीक है, जो कम से कम यहाँ पर आ, कोई भी फॉर्म भरने के लिए आपका आ, जो मैट्रिक लेवल का है और इंटर लेवल का है, स्नातक स्तरीय का यहाँ पर जो है वो आ, जो है कम से कम आपका यहाँ पर मैट्रिक पास होना चाहिए। ये चीज़ें हम लोग यहाँ पर और भी डिटेल्स में समझेंगे। और उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए कि जो आपका आ, यहाँ पर पीटी और मेंस एग्जाम नहीं होकर सिर्फ आपका यहाँ पर एक एग्जाम होगा और वो एक एग्जाम किस तरह से होगा वो चीज़ यहाँ पर अच्छी तरह से समझ लीजिए। पहला पेपर जो होगा यहाँ पर कुल आपके यहाँ पर तीन पेपर होंगे जो स्नातक स्तरीय यहाँ पर एग्जाम लिए जाएंगे। तो पहला पेपर जो होगा यहाँ पर वो क्वालिफाइंग पेपर होगा, इसमें तीस फीसदी अंक लाना आपको अनिवार्य होगा, इसके अंक जो है वो मेरिट में नहीं जोड़े जाएंगे, ठीक है। पहला पेपर जो होगा वो आपका सिर्फ क्वालिफाइंग होगा, तीस परसेंट आपको वहाँ पर कम से कम मार्क्स जो है वो नंबर जो है वो लाने हैं। वहीं पेपर दो जो होगा, पेपर टू जो होगा आपका वो जनजातीय क्षेत्रीय भाषा का होगा। पेपर टू जो होगा वो जनजातीय क्षेत्रीय भाषा का होगा। और कौन कौन से भाषा है, बारह भाषाओं का यहाँ पर जो है वो सूची दी गई है और वो हम लोग देखेंगे कि कौन कौन से भाषा है, ठीक है। राज्य स्तरीय नियुक्ति के लिए जो परीक्षा ली जाएगी उसमें जनजातीय क्षेत्रीय भाषा के लिए बारह भाषाएं निर्धारित की गई हैं। उन बारह भाषाओं में से आपको पेपर टू में आपको यहाँ पर चूज करना होगा, ठीक है, जिसमें कि तीस फीसदी अंक लाना होगा। वहीं पेपर तीन सामान्य ज्ञान होगा हुआ, इसमें भी तीस प्रतिशत अंक यहाँ पर कम से कम लाना है, ठीक है। और जो फाइनल मेरिट लिस्ट आपका यहाँ पर तैयार किया जाएगा तो उम्मीदवारों को पेपर दो और पेपर तीन में अलग अलग तीस फीसदी अंक लाने होंगे, तभी वह पास होंगे। इन्हीं पेपर दो और पेपर तीन के अंक को जोड़कर फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। यानी कि कुल आपके तीन पेपर होंगे और पहला जो पेपर होगा सिर्फ आपका वहाँ पर क्वालिफाइंग होगा, उसका मार्क्स नहीं जोड़ा जाएगा। लेकिन बाकी जो दो पेपर होंगे, ठीक है, पेपर टू और पेपर थ्री, पेपर टू जो होगा आपका यहाँ पर वो स्थानीय, ठीक है, आपका जो क्षेत्रीय जनजातीय भाषा है वो यहाँ पर रहेगा और तीसरा जो पेपर रहेगा आपका सामान्य ज्ञान रहेगा। तो इन दोनों को जोड़कर जो है यहाँ पर आपका पेपर टू और पेपर थ्री को जोड़कर यहाँ पर मेरिट लिस्ट जो है वो बनाया जाएगा, ठीक है। आप ये चीज़ें समझ लीजिए, ठीक है। पेपर तीन पेपर आपका यहाँ पर जो है वो एक ही बार आपके लिए जाएंगे, ठीक है, एक ही बार आपका एग्जाम होगा और उसमें जो है आपको यहाँ पर पेपर टू और पेपर थ्री में जितना ज़्यादा मार्क्स आप स्कोर करेंगे उसी के आधार पर आपका सिलेक्शन लिया जाएगा। झारखंड से मैट्रिक और इंटर पास लोगों को नियुक्ति में प्राथमिकता दी जाएगी। एक अन्य संशोधन के मुताबिक झारखंड कर्मचारी चयन आयोग से जिला स्तरीय जो नियुक्तियां होंगी उसमें जिला बार जो भाषाएं निर्धारित की गई हैं वही पेपर टू के तहत चुनना होगा। तो जिला वार जो है यहाँ पर आ, हर ज़िले की अलग अलग भाषा है, आप वो वेबसाइट में देख लीजिएगा, उसकी डिटेल्स भी जो है यहाँ पर जब विज्ञापन जो है यहाँ पर आएगा तो उसमें भी आपको डिटेल्स मिल जाएंगी, ठीक है। या फिर यहाँ पर जो है वो प्रेस रिलीज किया जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पर, तो उसमें भी आपको मेंशन किया हुआ मिलेगा, तो उसमें उसको मैं डिटेल्स में आपको यहाँ पर बता दूंगा। तो मैं वही मैं बता रहा था कि जिला स्तरीय जो नियुक्तियाँ होंगी उसमें क्षेत्रीय जो भाषा होंगे, क्षेत्रीय जो भाषा होंगे उनको आपको यहाँ पर जो है वो चूज करना होगा पेपर टू में, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, कार्मिक विभाग ने जो है यहाँ पर तृतीय और चतुर्थ श्रेणी की नौकरियों में झारखंड से ही मैट्रिक व इंटर पास करने वाले छात्रों को प्राथमिकता देने का प्रस्ताव तैयार किया था। और यहाँ पर कहा गया था कि इससे जो है नौकरियों में झारखंड से जो मैट्रिक और इंटर परीक्षा पास किए हैं उनको यहाँ पर ज़्यादा लाभ जो है वो मिल सकेगा झारखंड के, इसलिए ऐसा प्रावधान किया गया है ताकि जो झारखंड के जो यहाँ पर ओरिजिन के जो निवासी हैं उनको यहाँ पर जो है वो लाभ मिलेगा, ठीक है। तो कैबिनेट से नियोजन नियमावली की स्वीकृति यहाँ पर मिल गई है और जो है अब नई वैकेंसी जो भी जारी होगी वो इसी नियमावली के तहत की जाएगी, ठीक है। इसमें यहाँ पर एक न्यूज़पेपर में और प्रिंट हुआ है, मैं पढ़ रहा था, समझ रहा था। तो यहाँ पर जो पहला पेपर होगा आपका, उसमें ये यहाँ पर लिखा गया है हिंदी और अंग्रेजी दोनों पेपर इसमें होंगे, ठीक है। पहला पेपर जो होगा वो हिंदी और अंग्रेजी इसमें दोनों पेपर होगा। दूसरा पेपर जो आपका होगा वो क्षेत्रीय जनजातीय भाषा का होगा और तीसरा पेपर जो होगा वो सामान्य ज्ञान का होगा। और ये चीज़ अभी क्लियर नहीं है, ये चीज़ अगर यहाँ पर जो नोटिफिकेशन जारी होगा, जो गैजेट जारी होगा उसमें पता चल जाएगा, लेकिन ये भी यहाँ पर जो है वो बात आ रही है सामने, ठीक है। ये भी थोड़ा सा क्लियरफाई होना है कि पेपर वन में कौन कौन से सब्जेक्ट होंगे और जो यहाँ पर सामान्य ज्ञान है उसमें क्या क्या सिलेबस रहेगा, उन सभी बारीकियों को हम लोग समझेंगे जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर ये जारी किया जाएगा, ठीक है। दूसरा पेपर जो होगा यहाँ पर वो आपका क्षेत्रीय भाषा होगा, इसमें तीस प्रतिशत यहाँ पर अंक कम से कम आपको लाना अनिवार्य होगा। और जो तीसरा पेपर होगा वो आपका यहाँ पर वो यहाँ पर सामान्य ज्ञान का होगा। तो बारह भाषाएं जो यहाँ पर चिन्हित की गई हैं, जिसमें कि पेपर टू में आपका यहाँ पर राज्य स्तरीय पदों के लिए बारह जनजातीय भाषाओं को चिन्हित किया गया है। और ये जो भाषा है वो देख लीजिए यहाँ पर हिंदी, ठीक है, हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत, ये तीन भाषा जो है आपका यहाँ पर हटा दिया गया है। और यहाँ पर देख लीजिए जो क्षेत्रीय भाषा, जनजातीय भाषा जो है वो उर्दू है, संथाली है, बांग्ला है, मुंडारी है, हो है, खड़िया है, कुड़ुक है, कुरमाली है, खोरठा है, नागपुरी है, पंचपरगनिया है और उड़िया भाषा को यहाँ पर चिन्हित किया गया है। तो ये बारह जनजातीय भाषा है और इन भाषाओं को आपको किसी एक भाषा में आपको यहाँ पर आना चाहिए, तभी आप जो है यहाँ पर पेपर टू जो है वो चूज कर सकते हैं, ठीक है। ये पेपर टू के लिए बारह भाषाओं को यहाँ पर चिन्हित किया गया है, ठीक है। तो ये आप इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। एक चीज़ यहाँ पर और समझ लीजिए कि कौन लोग एलिजिबल है यहाँ पर, कौन लोग स्थानीय माने जाएंगे, कौन लोग फॉर्म भर सकते हैं, कौन लोग नहीं भर सकते हैं, ठीक है। तो जो भी अभ्यर्थी हैं, ठीक है, जनरल के हो और यहाँ पर ईडब्ल्यूएस के कैटेगरी के अभ्यर्थी हो, तो अगर राज्य से यहाँ पर किसी भी तरह का लाभ ले रहे हैं, ठीक है, राज्य से संबंधित कुछ भी आरक्षण का लाभ ले रहे हैं, कहीं और भी शिक्षा वो अगर ले रहे हैं तो उससे कोई प्रॉब्लम समस्या नहीं होगी, ठीक है, वो लोग एलिजिबल माने जाएंगे। और जो लोग यहाँ पर झारखंड राज्य से हैं और झारखंड राज्य से सरकार की तरफ से कुछ भी अगर यहाँ पर लाभ नहीं ले रहे हैं तो वो लोग एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। और इसी तरह से यहाँ पर अगर S C, S T, O B C के अभ्यर्थी हैं और वे झारखंड से मैट्रिक इंटर यहाँ पर पास किए हुए हैं और अगर यहाँ से अगर पास नहीं भी कर रहे हैं, दूसरे स्टेट से भी अगर यहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं और यहाँ का आरक्षण का लाभ ले रहे हैं तो वो लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ आप यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होइएगा। ठीक है, एलिजिबल सारे लोग होंगे। अगर यहाँ पर आप स्थानीय यहाँ पर जो है वो तौर पर आरक्षण का अगर लाभ ले रहे हैं झारखंड से, झारखंड सरकार से, तो आप यहाँ पर एलिजिबल माने जाएंगे। ठीक है, तो कुछ दोस्तों ये थी यहाँ पर बड़ी बड़ी बातें, और भी चीज़ें क्लियर क्लियरफाई होंगी और भी डिटेल्स में अलग वीडियो बनाऊंगा जब सारी चीज़ें यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है वो नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी किया जाएगा। तो दोस्तों फिलहाल ये अपडेट्स थी, आगे जो भी अपडेट्स होगी हर अपडेट्स आप तक हम यहाँ पर पहुँचाते रहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सकें और सारी जानकारी पा सकें।
यदि आप JPSC की तैयारी कर रहे हैं तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ के लिए डाउनलोड करें आज ही हमारा।